स्ट्रेंट्स, वेलकम टू अमरी सिनियर स्कंडरी स्कूल्स ओनलाइन क्लासे वेलकम टू SS3 क्लास स्ट्रेंट्स, आज जैसी समाजी सिख्या दे पहले पाग, वो गूगल दा पहला पाट, जिस दना है पारत एक जान पशान पढ़ रहां असी आज इस दा तीसरा पाग शुरू करन जा रहे हैं, इस सु पहले दे दो पाग में चैसी पारत दा नाल जान पशान कीती, ते पारत नू जाने आज जैसी पारत दी, स्थिती, स्थानक विसार, अकार, ते केतलवाल बारे पढ़ांगे, ते पडोसी राज्यां बारे जो की इबुक दे पेज नंबर दो, तीन, चार अते पंचते है, आवचो असी आज अपना पाट शुरू कर दे हां, साथा पहला टॉपिक है, सिती, पारत नू संसार विच दखनी एशिया देना नाल भी जाने जनता है, क्योंकि एशिया मादिव दे दखनवाल नू फैल्ल गोलार्द विच सित्त है, इस दे उत्री सिरेते महान हिमाल्यादी परवती दिवार है, अते दखनवल विशाल हिंद माह सागर है, दखनी इस से विच प्राइदे पी पठार होंकारन ती कौनी शक्र बन दी है, जिस दे एक पासे अरब सागर है ते दूसरे पासे बंगाल दिखाडी है एक लोग तो पूर्वी वुलर्द विच स्तित और करके पूर्वी देशा दिकतार विच आखड़ोंदा है इन मा सागर विच लंगन वाले कुमांतरी सागरी रस्ते पारदाएक संपरक एक पासे पच्छम देविक्स देश समुद्री यूर्पियन अते अमरीकन नाल ते दूसरे पूर्व ते तूर पूर्व पंजा विच स्तित चीन जबान इंडुनेशिया ते अस्ट्रेलिया नाल बणोंदे है इस सो इलावा अफ्रीका ते मा देशिया देश वी समुद्रा रही वपारक सबंद कायम कर दे है स्वेज नाल पारत वीच वपारक में तता होर वी बद गी है जिसनाल पारत पश्मी यूरप वीच बंदर गहां दे अड़ताली सो किलो मेटर होर नेड़े पहुंच गया है एक परकार पारत नो हिंद मा सागर वीच केंद्री सिती हासल है अब बच्यों इस पॉइंट नो होना से विस्तार देनाल समझ दे हाँ सब तो पहला असी जान दे हाँ कि दुनिया विच सत महाद वीपान एना विचो एक माधीप एशिया विच पारत सित है आज जो तुसी देख रहे हूँ एशिया माधीप दा नक्षा है बच्यों इस मैप विच जो आप वाक वाक रंगा विच दिखाये गए हाँ ओ अलाग लाग एशिया माधीप दे देश है इस मैप विच जो लारंग विच दिखाया गया है ओ पारत है हून पारत किते है पारत एशिया माधीप दे दखन विच है ओकी में उपर उत्र है, खब्बे पश्यम है, सज्जे पूरव है, ते थल्लिक दखण है जिते की तुझी पारत देख रहे हो उनसी पारत दियां चारे दिश्यमा बारे जान देहां, साड़े देश दे उत्र विच मतलब सब तो उपर लगदाक्त शुरू करके पूरव अरुनाचल परदेश तक सज्जे पासे, अरुनाचल परदेश तक हिमाले परवद्दियां, चोटियां हन दखन विच मतलब थले पैरां विच हिंद मा सागर है, एक पासेओं खबे पासे, पासेओं अर्ब सागर है, ते सज्जे पासे पंगाल दिखाड़ी है उत्र हिमाला अते दखन विच हिंद मा सागर होन दे कारण पारदी शकल तिकूनी है बच्चियों तुसी जान दे हो कि साड़ा बहुत सारा वपार जड़ा है, वो समुन्दरा दे रही हुंदा है हिंद मा सागर विचो निकलन वाले अंतर राश्टरी मारगां द्वारा पारत दा दुनिया दे दूसरे देशा देनाल वह पार हुन्दा है जिमेके चीन, जपान, इंडुनेशिया अते अस्ट्रेलिया, अफ्रीका अते मादेशिया दे देशा देनाल हूं तुसी एक मैप देख रहे हो, तुसी एह पारता हिंद मासागर्दा अंतराश्ट्रिये जो समुद्री मारगन एह उस्था मैप है तुसी मैप विच निले रांग विच जो हरे रांग दे एरोज देख रहे हो, ओहो हिंद मासागर विच पारत दे, हिंद मासागर अते पारत दे समुद्री रस्ते दिखा रहे हन तुसी जो लाल लाइन्स देख रहे हो वो पारत दे दुनिया तो निकलनवाले स्मुंदरी रस्ते हान तुसी लाइन्स दे द्वारा सज्जे पासे एशिया दे देश चीन, फिलिपीन्स, इंडोनेशिया, मलेशिया, थाइलेंड, आधी देख रहे हो खब्बे पासे पाव थल्ले, अफ्रीका दे देशां दे स्मुदरी मारग देख रहे हो जो कि पारत नू अफ्रीका दे काफी देशा देना जोड दे हान खब्बे उपर तुसी जो लाल लाइन्स देख रहे हो, ओ पारत दे मादेश या दे स्मुदरी मारग हन जो कि मिसर तो लायके इराक तक फैली होई है बच्यो असी इस पॉइंट नो होने विस्तार ना समझेया अगों अपना होने सी लेसन पढ़ दे हाँ पार्ट पढ़ दे हाँ सब अगला पॉइंट है स्तानक विस्तार पारद अद्विस्तार अट डिगरी चार इंच सो लायके सैंती डिगरी सारा इंच उत्री एक शांश विचाले है ते यठाट डिगरी साथ इंच सो लायके स्तानवे डिगरी चोवी इंच पूर्भी देशांत्रा विचाले है करक रेखा इस दे माधवीचो दी लंगनकार के इसनु उत्री यते दखणी दो हिसिया मिच वैंड दी है उत्री पारत दखणी पारत तो दो गुणा ज्यादा खेतर केरदा है जेकर पारादे उत्री सिरे कश्मीर ते तो तू उर्दुखनी सिरे कानिया कमारी तक एक सिद्धी रेखा खीची दिती जावे ता उस दी लंबाई बती सो चौदा किलमीटर होवेगी ए दूरी तर्ती ते उनती डिगरी दू इंच दे अक्षानशी फरकनू दर्सावेगी ज जोकि उत्री गुलार्द दा लगबग एक पटाते नहीं सा होगेगा इसी तरह पूर्भी सिरेते स्तीत और नाचल परदेश तो लेके तोरुल पश्मी सीमा बिंदू रणाफ कश्ट कश्च लेके तोर्पश्मी सीमा बिंदू रणाफ कश्च दी इखाडी तक भी 29 डिगर बारा इंच दा देश अंत्री फर्क है जिस दी लंबाई 2930 किलोमेटर है एन्ने वड़े अंतर दे कारण ही जदो अरुनाचल परदेश विच अजे इस दीन निकलिया हुई उन्दा है ते दूजे पासे कश्च दी खाडी गुजरात विच दो गंटे दी रात अजे चल रह भी हुंदी है बच्यों आओ असी इस पॉइंट नो हुंजरा विस्तार देनाल समझ दे हां तुसी मैं तो हनो इस टॉपिक नो समझन दे ले तीन फूट मां पी जी हां तो हड़े इस टॉपिक दी पहली लाइन विच दस्या गया कि पारत दा विस्तार अट डिगरी चार इ अटी डिगरी स्तारा इंच उत्री एक शांच तक है ते तुसी सुच रहे होगी कि एक शांच की हुंदी हैं देशांतर की हुंदी हैं पहला असी इनना वारे जान दे हां ते फिर असी पारत दी स्तिती समझ दे हां तुसी मेरे द्वारा पेजी पिक्चर देख रहे हो तुसी एस विच देख रहे हो कि सारियां रेखा मां गोला कार हां अते पूमद रेखा दे समानंतर हां यानि के बिल्कुल ब्रपर हां एनननों अक्षांश आख दे हां हून तुसी पुछोगे की अक्षांश हुन देखी हां तर्तिदा अधियान करन लेई पूर पच्छम दिशादी वलक कुझ कल्पित रेखा मां किचिया गिया हां ए सारियां रेखामा गोला कार हन, तेपू मद रेखादे समांतर हन, ए नानू अक्षांश आख दे हन होन असी ए नानू मैप देथरू समझ दे हन, तुसी गलोब देख रहे हो, ए जो गोला है इसनो असी गलोब कहन दे हन एस दे विच जो लाइन जहन, ओ अक्षांश रेखावा हन, अते बिल्कुल विच विच जो अलाग बनी लाइन है, ओ ओ मद रेखा है आओ, होन कुछ होर अक्षांश दे बारे जान दे हाँ, जिस दिल्ली मैं दहानू, दूसरी एक होल पिक्चर पे जी है, जिस विच कुछ पुर्मुक अक्षांश लिके आ हुए है तुसरी देख रहे हो कि गलोब जो लाइन दो हिस्यानों वंड़ दी है, उसनों को मद रेखा किया जान दा है ओ गलोब दा जिरो डिग्री पॉइंट है 23.5 डिग्री उत्तर विच करक रेखा है, अते 23.5 डिग्री विच दखन वेच मक कर रेखा है 66.5 डिग्री उत्तर विच आर्कटिक गोलाकार है, अते 66.5 डिग्री दखन विच अन्टार्टिक गोलाकार है ये सारे साडे अक्षांश हन तुसी अपने पैरे दी अगली लाइन वेच पढ़ेया, देशांतर पढ़ेया, शब्द पढ़ेया इसनों समझन लई, देशांतर नों समझन द लई, मैं तो होनों एक वोर फोटो पीजी है जिससे नीचे लिख्या होया है, खल लिख्या होया है देशांतर लिख्या होया है देख्या आओ होन असी इसनों समझ दे हाँ एवी साड़े गलोब दी ही फोटो है तुसे देख रहे हो कि एरे खामा ना समाना अंतर हन, ना गूला कार हन, बलकि अर्द गूला कार हन इना लाइन्स नों तेशांतर आख दे हन वीच वली जो लाइन है, वो मुख मद्यन रेखा है जिस तरह साड़े अक्षांश पूमद रेखा तो 0 डिग्री तो लाके 90 डिग्री उत्तर तक हन 0 डिग्री तो लाके 90 डिग्री दखन तक हन उसे तरह देशांतर वी 0 डिग्री तो लाके 180 डिग्री पूरव तक अते 0 डिग्री तो लाके 180 पच्छन तक हन हून तुसी बच्चो अक्षांश ओते अते दिशांत्रा वारे समझ लिया कि अक्षांश ओत दिशांतर जोडेने उहुंदे की हन आउ होन अजी पारदी स्थानक स्थिती बारे समझ दे हां पारदी स्थिती समझ लिया सानू परमुख अक्षांश वाली बिच्चर दुबारा देखनी पहेगी तुसी 0 डिग्री पूमद रेखा देख रहे हो ते पारद 0 डिग्री तो लाके 8 डिग्री तो शुरू हुंदा है ते सैंती डिग्री सारा इंच तक है तुसी हुन पारदनू जानन दे लेई 8 डिग्री तो लाके सैंती डिग्री ते स्तारा इंच तक माप कर सकदे हो ते जान सकदे हो कि यह थे साड़ा पारद है इसी तरह ही तुसे दूसरी पिक्चर विखो जिस विच देशांतर लिखिया हुए है इसनों त्याना देखो कि ये इस पिक्चर विच दिखाया गया है कि ये भी पारत दिखाया गया है कि 20 डिग्री तो लेके 160 डिगरी तक दिखाया है पारत जो है 985 डिगरी पूर्वी देशांतर तक मलना है कि सड़ा पारत है यही पारति सिति है हुम तुसी पारदा नक्षा देख रहे हो तुसी पारदा नक्षा देख रहे हो तुसी एस विच वेख रहे हो कि एक लाइन है इसनों से करक रेखा केंदे है करक रेखा पारतनों दो हिसें विच बंड दी है दोनों हिसे ब्राबर नहीं है उत्री हिसा य construction पारत उपर वाला हिसा जो है ओड़ा है दख्णी पारत लाइं तो थले वाला पाक जड़ है और चोटा है पारत दी उपरी सिरे परलब उतरी सिरे कश्मीर तो लेके दखनी सिरे यानि कि कन्या मुर कुमारी तक दूरी जड़िया बती सो चौदा किलो मीटर है उतरी खब्बे पासे तो लेके पाब पश्मी सिरे तो लेके गुजरात तो लेके सज्जे पासे पाब पूर्वी सिरे और नाचल पर्देश तक दी दूरी 2930 किलो मीटर है बच्चू आशा है कि तुसी इसनों समझ गए होगे आओ असे आपना अगों पाठ पढ़ना शुरू कर दे हैं इन्नी ज्यादा विशालता है देकारण ही पार्थनों इक उपमाद विप्दा दर्जा दित्ता जन्दा है उपमादीप इको विशालते सुतंतर लाका होंदा है जिस दे पूपाग दियां सी मामा वखो वकरियां सलकरितियां दोरा बणाईयां जलिया हैं जो कि इस नू आसपास देखे तरह दो वक कर दियां पार्थनोंवी उत्तर दिशा विच ही माल्यातो पार अगील मुझतग कुल्नों कराकरम हिंदु कुष्ते जासकर प्रवश्रेणियां तिद्बत्तो दखडी दिशावल पाक जल डमरूते मनार दिखाडी शिल्लंका तो पूर्व दिश पूर्वी दिशा विच अरकान योमा में अमार तो अधे पश्रम विश विशाल थार मरूसल पाकिस्तान तो वक कर दे हन पारदे इनने विशाल केतर दे कारण हियान एका सब्याचारक आर्थकते समाजक पिंतावा मिल दिया हन पारेश दे बावजूद विश विच जलवायू संस्क्रिती आधी विच एकता मिल दिया है आव बचे उनिस पाइट नो समझ दे हाँ पारदा खेतर फल एनना है कि पारदे कोले नी जमीन है हून दे कारण उसनू मादीप उपमाद्वीब दरजय का जन्दा है तानो मैं समझ दे हाँ कि उपमाद्वीब हुनदा की है उपमाद्वीब एह वो जे आप उम्मीदा टुकड़ा हुनदा है जिसनू चारो पासियों किसे ना किसे थलक्रिती ने केरिया हुनदा है ते ओ थलक रितियां जडियां ने उनों दुनिया दे दूसरे देशा देनालों अड़ कर दिया हान। दखन वीच पाग जल्डमरू अते मद्दे दे मनार दी खाड़ी एसनू शिलंका तो अड़ कर दियां। ते जे करे एसी मामा पारत दिनाल ना लग दिया हों दियां। पारत वीच ही शामल हों देता असी पारत नू उप महादवीप कह सकते सा पर हून असी एसनू उप महादवीप ती संग्यात दिप्तीता जान्दी है जरूर। पर इसनू उप महादवीप नहीं कह सकते। आओ बच्चिव असी अपना अगला पाइंट पढ़ दे हां। तो की सारेत संसार दा 2.2 प्रश्यत बढ़ दा है। इस परकार केतरफल दे पक्खु पारत संसार दा 15 वड़ा देश है। इस तो वड़े छे देश क्रमव, रूस, कैनेडा, चीन, यूएसे, ब्राजील, अस्ट्रेलिया है। वड़े देशा मीच एह रूस दे 17 हिसे अते कनेडा देगे विल तेरे विल तीसरे हिसे दे बराबर है। जद की छोटे देशा दे मुकाबले एह इंग्लेंड तो बारा गुणा ते जपान तो आठ गुणा वड़ा है। पारत दा उत्तर दखना ते पूर पश्म विसार तरती दे कुल केरे दा लागपक बार माही साही बनदा है। सड़ा नेक्स्ट पॉइंट है गौणडी देश। पारत दी थलवर्ती सीमा नाल कुल सत देशा दिया सरहदा शूंदी हैं। उत्तर अते उत्तर पश्मी दिशा विच पाकिसान, अफगानिस्तान, चीन, गौणडी देशं। अते उत्तर पूरव अते पूरव विच नेपाल पुटान में अमार ते बांगला देश सीमा सांजी करते हैं। आव अच्यों इन पॉइंट्स नो होना सी विस्तार ना समझ दे हां। पारदा केत्रफल यानि कि उस दे कोल जमीन बती लख 87,230 वरगी किलो मेटर है। जो कि संसार दी जमीन दा 2.2 परिश्यत हिस्सा है। साड़े तो 6 होरव वड़े देशं जीना दे कोल साड़े ननो जैदा जमीन है। ओहन, रूस, कैनेडा, चैना, उनाटेट स्रेट सोफ अमेरिका, ब्राजील, आस्ट्रेलिया, कैनेडा, रूस साड़े ननो 7 गुणा वड़ा है, ते कैनेडा तीन गुणा, पारत इंगलेंड ननो 12 गुणा वड़ा है, ते जपान ननो 8 गुणा वड़ा है। साड़ीयां सी मावा, पाकिसान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, पुटान, मियमार, बांगला देश नाल लग दिया हान, ते साड़े गुणाडी देश हान। बच्यों, असी, इस हिसे विच पारत बारे, पारत इस सिती बारे, खेतर फाल बारे, काफी कुछ जाने, अते पारत नूं असी, काफी, अब मैप से तरू काफी डिटेल वीच समझे हा, आशा कर दी हा, के तुहानू ए लेशन जड़ाया, मेरे द्वारा समझाया, गया लेशन जड़ाया, ऑछ चैंगी तरह समझा गया होगा, तista नो ए चंगी तरा लेशन पता लग गया हुएगा बच्चो तुसी i इस लेशन नो हूँ e-book दे पेश तो चंगी तरा वेक के पड़ के सुनना है पळणा है तो सुनना है अधि चंगी तरा मेरे द्वारा जो समझाया गया है उसनो समझना है ते जे फिर भी तुव ज़तानों नहीं समझ मीच आवे ता तुसे ही मेरे कुलो मेरे पर्षनल नमबर दे पुछ सकते हो धन्वाद